पाजपा की सच्छीव तरुन चुंग ने कहा, कि इस सिद्धू की मामले को लेकर पंजम्जाब कॉंग्रेस दो हिस्सों में बढ़ चुके हैं। प्रेस कॉन्फरेंस को संबोधित करते हुई चूंग ने कहा पंजाब कॉंग्रेस का एक हिसा नौजोज सिंग की पाकिस्तानी जननेर के साथ डाली जफ्य को जाईज ठरा रहे हैं। जबके एक हिसा जिसमें मुख्या मंत्री और कैप्टन अम्रिदर सिंग शामिल है खुल कर सिद्धू का विरोध कर रहे हैं। इस आशाय पर तरुन चूंग ने पंजाब कॉंग्रेस अध्यक्ष, सुनेल जाखन, वित्तमंत्री, मनप्रीत बादल को भी आडे हात लिया। और कहां सिद्धू दरसल रहुल गांदी के कहने पर ही पाकिस्तान गए थे। और उन्होंने सिद्धू के जरे कॉंग्रेस का पाकिस्तान के साथ अपना प्यार जाहिर किया है, जो के कॉंग्रेस की डियने में शामिल है। ऐसा है कि कांग्रेस अज सिद्धू दे पार दे नाल ही डिग रही है और पंजाब दे अंदर कांग्रेस दा सरदार कौन है ओ एही कर डिसाइड नहीं हो पा रही है कैप्टन साब केंदे मैं पंजाब दा मुक्ष मंतरी होंदे नाते कांग्रेस दा सरदार है जाकर साब अपने अपनो सरदार में आई पैठे है सिद्धू साब अपने अपनो सरदार मान रहे है मन परीद बादल अपने वलनो सरकार कीच रहे इस सरकार कई खेम्या जो बंडी कई खेम्या भी चल रही और मैं समय ना मुक्ष मंत्री दा स्टैंड और बाजवा दा स्टैंड बिल्कुल ठीक स्टैंड ऐस काल नो कीक बसे साथे देज दे फोजी मर रहे शहीद हो रहे उन्हा शहीद ना दिये चितावा ये ठंडिया नहीं होई है गले कटे होए सर हजे भी इंसाफ दी मंग कर रहे रोज मोटर हमले हो रहे और करान वाले व्यक्ति ना जपी पांते जाखट साब नो पदा नी की दिस रहे ये मैं लगदा है कि जाखट साबनों के रहे ना के रहुल गांदी जी दे इंस्ट्रक्शन हो सकदी है कि सिद्धू ना खड़े हो क्योंकि रहुल गांदी दी इंस्ट्रक्शन ते ही नग्जो सिंग सिद्धू पाकिस्तान गेने मनी शंकर रहे येर पार्ट टू हगा सिद्धू दोत्य जाना और सिद्धू उत्य से बिच्चे गेने कि जड़ा पाकिस्तान प्रेम कांग्रस दी डी इन ने चेगा उस पाकिस्तान प्रेम मनी शंकर रहे येर को टूइशन लहे के राहुल गंदी दे कहन दोते गए है मैं समय ना कांग्रस दो फाड है एक बासे जिननों शहीदा दी चिंता है और एक बासे जड़े शहीदा दी चितावां तों ही अगे लंगे राइनी दी कर रहे दुखत है ऐसा है मैं हरा ना कांग्रस दे लीडर्स ही सोचते एक बासे कांग्रस दा एक लीडर खुले आम हिंदोस्तन सेना दे जर्नल नो जर्नल रावत नो गली दा गुंडा केंदा है जड़ा वेकती देशा से बॉर्डर दे लड़ रहे हैं गोलियां खा रहे हैं जड़ा सेना पती है उन्हों गुंडा केंदा है और दुझे पांसे कांग्रस दा एक लीडर हिंदोस्तान दा सेना पती गुंडा ते पाकिस्तान दा सेना पती बाजवा अमन दा पेगंबर अमन दा मसीहा मैनोन ना गले लाक्यों ने मैंने वो कोई दिता है एक ड़ी सोच अईसे कोई सुगात ने ले आए पंजाब दा सिर चुका के आए सुगात ने सिर चुका के आए निनकाना साथ दी गल तुझी सारे पत्रकार हो बड़े स्याने हो निनकाना साथ दी गल करनवास चे इमरान खान नल क्यों नी गल कीती इमरान खान नल बैठे ची पंताली मिंटे सिदू साब आप कह रहे है मैं पंताली मिंट अमरान खान नल बैठा तो पंताली मिंट है जिमेरान खालनाल जी गल नि कि ती कि करतार्पूर शुप दा रष्टा खुल लिगा जये। तो सेना पर मुख्क ने थोड़ी की सीजन लेना है, नल कोई तो अड़ा कमपड लेवल सेना पर मुख्क नल बन गया है, करतारपूर सायब ती गाल करके आनी चीद इमरान कान ना करदा, इमरान कान उन गोशित करदा, इमरान कान जो जो सिंग सिंद्धू दी स्पोर्ट जो आने तामियों ना ने अपने ट्वीटर दे अंदर करतारपूर सायब दी रस्ता खुलन दा जिकर तक ने किता है, चुप साब, मुख मंतरी कैप्टन अमनुगे सिंदे, विदेश मंतरी किकमा सवराज नो करतारपूर साब दी रस्ते ले खाते लिखे है, इदे बारे भी को बिल्कुल रस्ता खुलना चाहिए और असी हाकचा रस्ता खुलना चाहिए और शिरीमती सुश्मा सवराज जिक बड़ी विद्वान नेता ने, विदूशी ने और उना दे मांदे अंदर बहुत ज़्यादा तडप पंजाब और खास तोरते शिरी गुर्णानक साब अस्ते हैगी निश्चित रूप्च जो डिप्लोमेटिक रस्तेरे से पनाने चाहिए अजच पनाए जानगे और खुद दो पूरे वर्ल्ड दे अंदर सब थामादे उत्ते गुर्णानक साब दे जीवन दी यात्रामा जीवन दे संदेश, मानवतादा संदेश, एकमकारदा संदेश, सिक्क तरमदियां सिक्षामा संगत, पंगत, मानस की जात सब एकों पहिचानबो ए हर कोने चे पहुंचे शिरी में दी सुश्मा सवराजी खुद दिल्ली गुर्दवारे चे जाके उनाने ऐरे ऐसे अरदास भी किती है और खुद जाके उनाने क्या भी है ऐसे जो मैंने पूरा जिकीन है कि शिरी करतारपुर सहब्दा रस्ता खुलन वस्ते जो वत वत प्रयास है वो कर लिए पूर्ट को पूरा सुखवाल खेरा ने बाग्दिर भी राइकान में अगी पबिडी रैली के इसे खुद आप खेरा होन या चीमा साब होन यहां होए केजरी वाल जैसे सो दिया यहां होए खेरा खेरू खेरू हो चुकी है आम आपनी पार्टी पंजाब्च खेरा जी ने एक नमा खेरू बना ले आए गोशित करन ना करन केजरी वाल दी फोटो ना लाना ऐसे बहुत लोग ने तो इस देखो अशीश खेतान और अन चटके चलेगे फांडर मेंबर सी आशु तोष आम आपनी पार्टी ने चटके चलेगे तुमार विश्वास चटके चलेगे छोटे पुरसाब चलेगे कोगीजी चलेगे एक लंबी लिस्ट है तिला तिला खेरू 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 वही पार्टी दी तुमार विश्वास पार्टी अपना अधार पंजाब चो ने क्रेट कीता है यह खोच चुकी है तुझी देखो एक भी कॉर्परेशन सीट नहीं जिती है ना अमरिशाच ना जलंदर चे ना लुग आना ना पते आला चे बाई एलेक्शन जिता नबद है दोजार दोकाट वोटा मिली हैं इल्ड़ाई सक्ता दिये और भानुमती दा कुन बै को कैडर बेस्ट और जिशन नी कि लोग सक्ता ना रहेंगे विपक्ष्ची भी ना जिना इते सिर्फ और सिर्फ सत्ता वासे काम करना ले लोग यहां ना इको जा उल्व में पूरेय दितर दोक्चा की बैया अर दीदी चला रहें ने कैप्टन साबना चलन नहीं दे रहें้ं न बैया दीदी ने अशीरबात मन प्रीद बादल दी पिटते रखता है कि नव जो सिंग सिंदू दी पिटते रखता है ये थे बही और दीदी जानन और असल जवाब कि सरकार पांच साल कटेगी कि नव जो सिंग सिंदू दे से मैं कहने नहीं जी खुले दिल न लान कैनेडा ले आन, अमेरिका ले आन, कोई आन, मन साफ करके आन, पंजाब दे मुद्यां दा रायनिती करन, पंजाब दियां विशियां दा आंतकवा दी करन, अपनी तर्ती दे ना होन दे ने, इस कमिटमेंट न लान खुले दिल ना लान, वैसे इसी दे थिती देवो बवदी तरती, आई स्वागत करने, लेकिन मन खोल क्या, त्युक्सा कनाड़ा लेचे पार्ती मूल दे राहुल कुमार नू नसली टिपनी किती, असा है कि विदेश्या दे अंदर, आउन होन बड़ा मानावदी कराँ दे सरक्षक मन दे ने, लेकिन जिस तर화 गया घंनन होना वंना द के स्टेटर मौन खोल कूल होutना हो T skincare दे और शोल आइड़ा दे मौन खहिंग से अड़े ने बनाविदा मानावादी कराँ दे अजाए निया, वहार पनकीने सर्कारय किраш एक पंजाबी कलम पुल्दीब नईयर अच्छ नहीं रहे, बहुत तो नहीं बुक्स लिखी है, वचारीक रूप चे कोई भी किस भी हो सगता है, लेकिन वो एक व्यक्ति 95 साल दे जिन्दगी, जिर जो बहुत वड़ा भाग पंजाब दे मुद्यान चुक्कना से, पंजाब दे मुद्यान दून लिखन वस्ते होनाने लगाया, मैं समयना बहुत वड़ी हानी पंजाब दी होई है, और एक अच्छा व्यक्ति पाईचारी द लिखल करनवाला, पेगाम शांतिदा देनवाला सर्च चलादे।